हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने channel hashtag creative arti porwal में। दोस्तों मैं हूं आरती और आज मैं नीट स्टूडेंट्स के लिए एक और urgent notice लाई हूं। दोस्तों अभी अभी आंध्र प्रदेश ने अपने मेडिकल साइंस विजयवाड़ा के लिए अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिस निकाला है। पूरी नोटिस आपको बताऊंगी, लेकिन उसके पहले अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके आगे जो बेल आइकन का बटन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि सारी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर भी करिएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे आंध्र प्रदेश के doctor N T R university of health science Vijayawada की। इसने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर दो नोटिस निकाली है और एक लिस्ट भी निकाली है, उसके पूरी मैं जानकारी आपको देती हूँ। पहला नोटिस उसने जो निकाला, it is hereby inform to all the candidates who were selected for admission into MBBS course for the year 2020-21 under competent authority quota in first phase, second phase, third phase and fourth phase and joined at the allotted college, that the candidates who wants to cancel their seats can cancel it on or before 1 pm on 30th December without penalty by submitting their request to the principal concerned immediately. Thereafter, no candidate will be permitted to cancel the seat till closure of admission. तो दोस्तों इसका मतलब ये है कि आपको अगर first phase, second phase, third phase, fourth phase में ज्वाइन हुआ था, जो आपने अलॉटेड कॉलेज ज्वाइन कर लिया था, अगर आप वो सीट छोड़ना चाहते हैं तो आपके पास कल तक का टाइम है। कल आप दोपहर में एक बजे तक बिना किसी पेनाल्टी के अपनी सीट को छोड़ सकते हैं। उसके लिए आपको रिक्वेस्ट सबमिट करनी है प्रिंसिपल के लिए, प्रिंसिपल को, वहाँ के जो प्रिंसिपल हैं उनको request to the principal concerned immediately, तुरंत आप उनको एक रिक्वेस्ट भेज दीजिए तो आपकी जो सीट है आपको बिना पेनाल्टी के छोड़ने का अवसर मिल जाएगा। तो दोस्तों एक तो उसने ये नोटिस निकाली है, दूसरी नोटिस जो उसने निकाली है वो दोस्तों देख लीजिए, आपको जैसा कि स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, doctor N T R university of health science Andhra Pradesh Vijayawada ने लिस्ट निकाली है, list of college wise vacancies after first phase counselling in MBBS course under management quota seats for the academic year 2020-21। तो दोस्तों कुछ कॉलेजेस के नाम हैं और number of vacancy category wise दी है, कैटेगरी बी और कैटेगरी सी एनआरआई कोटा के लिए है। तो टोटल 321 वैकेंसी कैटेगरी बी के लिए है और 231 वैकेंसीज, 231 वैकेंसीज एनआरआई कोटा के लिए है। तो दोस्तों ये कॉलेज वाइज सीट्स दी हुई हैं, जैसे आपका Apollo institute of medical science and research में 19 सीटें हैं। इसी तरीके से Alluri Sitaram Sitaram Raju academy of medical science में 18 सीटें हैं। फिर Fatima institute of medical science में 14 सीटें। इसी तरह करके सारे मेडिकल कॉलेजेस के नाम दिए हुए हैं, तो उनकी सीटें दी हैं। टोटल 321 सीटें आपकी कैटेगरी बी में है और कैटेगरी सी में 231 सीटें। इसको भी आप ऑफिशियल वेबसाइट पर देख लीजिएगा।
तो दोस्तों इस तरह की तीन नोटिस उसने निकाली थी आज की डेट में। पहली तो ये MBBS की जो नोटिस है, ये जो आपकी सेकेंड फेज की कॉलेज वाइज, और दूसरी ये नोटिस थी जो आपको कैंसिलेशन दी, conversion quota important notice on cancellation of admission. एक और नोटिस निकाली उसने Management Quota की notification for exercising second phase of web option for web based counselling. ये चार पेज की नोटिस है, इसको आप देखिए, देख सकते हैं जैसा कि स्क्रीन पर। In continuation of earlier notification उन्नीस दिसंबर को जो the university hereby notify second phase web, इसमें जो आपको ये ऑनलाइन एक कोटे में, मैनेजमेंट कोटे में private unaided non minority and minority medical colleges के लिए जो एकेडमिक ईयर के लिए हुआ था ये प्रोसेस, उसमें डिटेल ऑफ सीट्स निकाली हैं, कितनी सीट्स हैं। ये छः बजे सुबह तीस दिसंबर को छः बजे शाम सुबह अगले इकतीस दिसंबर तक आप इसमें वेबसाइट पर जाकर एलिजिबिलिटी के according for the seat available under management quota for MBBS course both category B and C seats available in private unaided non-minority minority medical college will appear to the candidates who are found eligible to category seats. Such candidates have to exercise web option carefully as per their property, uh, priorities category. Uh, college wise आपको जो दी हुई है, the allotment will be as per the option exercised by the candidates. तो दोस्तों ये भी आपको कल सुबह छः बजे से लेकर परसों सुबह छः बजे तक जो कॉलेजेस में सीट है इसके लिए आपको फिल करना है और वेबसाइट दी हुई है, इस वेबसाइट को डाउनलोड कर लीजिएगा। Only Muslim minority candidates are eligible to exercise web option for management quota seats in unaided private minority और मेडिकल कॉलेज। जो मुस्लिम कैंडिडेट है उनके लिए है ये। उसके बाद जो the candidates who have taken seat either in MBBS or BDS course under management quota in earlier counselling are eligible for exercising option in the second phase of counselling. जिन्होंने सीट अपनी ले ली है उनको भी इसमें अलाउ किया जा रहा है सेकेंड फेज की काउंसलिंग में फिर से भाग ले सकते हैं। If they wish to slide to other college, अगर वो दूसरे कॉलेज में जाना चाहते हैं जिसको आप अपग्रेडेशन कहते हैं, तो the candidate are also eligible to slide from category C to category B and also BDS course to MBBS course. अगर आपको BDS कोर्स पहले मिला है तो आप MBBS कोर्स अब ले सकते हैं और कैटेगरी सी से कैटेगरी बी में आप जा सकते हैं, ठीक है। कैटेगरी सी से कैटेगरी। इसके बाद इन्होंने एक और नोटिस निकाली कि सेकेंड फेज में जो काउंसलिंग है वो कंपलसरी है इन द अलॉटेड कॉलेज। अगर आपको सेकेंड फेज की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है तो will got allotment in second phase counselling should join compulsory in the allotted. अगर आप सिलेक्ट होते हैं तो आपको ये कंपलसरी है कि आपको जो अलॉट हुआ है कॉलेज उसमें एडमिशन लेना पड़ेगा। तो इस तरह के कुछ रूल्स और कंडीशंस दिए हुए हैं इसमें। सेकंड पेज पर भी आप पूरा पढ़ लीजिएगा किस तरीके से है, फिर उसी हिसाब से आप फिलअप करिएगा। और जो selected candidates have to report to the principal of allotted college before the last date for joining as specialized on the allotment letter with the original certificate relevant bonds. If the candidate does not fulfill the above criteria, पूरा क्राइटेरिया दिया है अगर आप MBBS कॉलेज चाहते हैं, they are interested to join. Candidates are advised to exercise option for MBBS seats in colleges in which they are interested to join. आप उनको भर सकते हैं जो कॉलेज में आपको एडमिशन चाहिए, ठीक है। इसके बाद candidates to exercise option B and C, जैसा कि मैंने आपको वैकेंसी दिखा दी है, इसी के हिसाब से आपको भरना है। और इसके बाद जो मेन न्यूज़ इसमें इन्होंने निकाली है, आप देख सकते हैं, यूनिवर्सिटी फ़ी निकाली है, कितनी फ़ीस है। तो आइटम जो बी कैटेगरी है उसमें आपकी पच्चीस हज़ार है और सी कैटेगरी जो एनआरआई कोटे की है उसमें पैंसठ हज़ार पाँच सौ फीस है। तो ये private, non minority and minority दोनों के लिए है, प्रोफेशनल इंस्टीट्यूशन जो दिए हुए हैं, ठीक है। तो ये आपको फीस दी है जो कि आपको credit card, inter banking, debit card के जरिए आपको देनी है काउंसलिंग के वक्त तुरंत ऑन द स्पॉट. इसके बाद ट्यूशन फी निकाली है, ये यूनिवर्सिटी फ़ी है। ट्यूशन फी भी निकाली है Management Quota की, कैटेगरी सी के लिए भी है, कैटेगरी बी के लिए भी है। तो ये जो फीस है बारह लाख रुपए है MBBS के लिए और छत्तीस लाख रुपए है कैटेगरी सी के लिए। तो ट्यूशन फ़ी अलग है और यूनिवर्सिटी फ़ी अलग है। तो यूनिवर्सिटी फ़ी पच्चीस हज़ार और पैंसठ हज़ार है और ट्यूशन फ़ी बारह लाख इधर है और छत्तीस लाख उधर है, आ, सी के लिए और बी के लिए। इसके बाद name of the medical college एक और दिया हुआ है कि Shri Padmavati medical college for women, इसमें भी एनआरआई कैटेगरी में फ़ी दी हुई है पर एनम। इसको आप विजिट कर सकते हैं वेबसाइट पर, इसमें मेंशन नहीं की गई है। आप जब वेबसाइट को खोलेंगे तो उसमें दी गई होगी। इंस्ट्रक्शन भी दिए हुए कैंडिडेट के लिए कि कैसे आपको कौन कौन से एलिजिबल होंगे कैंडिडेट। और एनटीआर यूनिवर्सिटी जो UHS available on website before exercising web option. इसके बाद लास्ट पेज पर इन्होंने थोड़े से और रूल दिए हुए हैं कि आपको कैसे ज्वाइन करना है, एनआरआई कोटे के हैं उनको कैटेगरी बी और सी में कैसे चेंज होंगे। तो इस सारे डिटेल्स को आप पढ़ सकते हैं। जो बच्चे इसमें इंटरेस्टेड हैं, जो इस कैटेगरी में आते हैं माइनॉरिटी में और मुस्लिम कैटेगरी में, वो इस नोटिस को ध्यान से देख लें, वैकेंट सीट्स देख लें कॉलेज की, किस हिसाब से आपको कल से लेकर परसों सुबह छः बजे तक ये आपके लिए इम्पोर्टेंट नोटिस है, आपको फिल करना है। तो ये पूरी न्यूज़ थी आंध्र प्रदेश के एनटीआर यूनिवर्सिटी की, doctor NTR university of health science Andhra Pradesh. तो अगर आपको ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। Thank you.